Hi everyone, welcome to Tathastu and welcome to our National Park Series, जिसमें हम इस वक्त असम के जो National Park हैं वो कवर कर रहे हैं। ठीक है, तो आज हम जो है Dibru Saikhowa National Park जो हमारा असम में ही सिचुएटेड है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो पहले एक बार लोकेशन देख लेते हैं मैप पर कि कहाँ लोकेटेड है। तो यहाँ आपको क्लियरली दिख रहा होगा, यहाँ पर ये जो है ईस्टर्न मोस्ट जो असम है ना उस वहां पर सिचुएटेड है, near the border of Arunachal Pradesh. ये हमारे अरुणाचल प्रदेश का बॉर्डर है और ये हमारा Dibru Saikhowa National Park एकदम जो ईस्टर्न पार्ट है वहां पर सिचुएटेड है अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर के पास। अब एक बार इसके डिस्ट्रिक्ट और जो इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन, उसके हिल रेंजेस, उसके रिवर्स, ये सारी चीज़ें भी देख लेते हैं। तो उससे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि एक National Park होने के साथ साथ एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है। बायोस्फीयर रिजर्व हमारे क्या होता है कि ना एक लार्जर इकोसिस्टम है which also comprises of these national park. ठीक है, एक बड़ा सा एरिया होता है जहाँ पे कोर जोन होता है, बफर जोन होता है और एक होता है मैनिपुलेशन जोन। ठीक है, तो ये एरिया वाइज डिवाइड होता है कि कहीं पे ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड होती है, अदरवाइज अलाउड नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल ये जो हमारा मैनिपुलेशन जोन है, ठीक है, जो हमारा कोर एरिया होता है इसमें तो बिल्कुल अलाउड नहीं होती। बफर जोन में जो थोड़ी सी हमारी एक्टिविटीज होते हैं, ह्यूमन एक्टिविटीज, वो अलाउ होती हैं। उसके अलावा हमारा जो मैनिपुलेशन जोन है इसमें जो है जो रिजर्व फॉरेस्ट के ऑफिशियल हैं उनकी परमिशन से थोड़ी बहुत हंटिंग, ग्रेजिंग, इस तरीके की एक्टिविटीज जो हैं अलाउड होती हैं। अब डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो ये भी डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट असम की जो है हमारी वहां पर सिचुएटेड है। और इसको National Park का स्टेटस कब मिला? 1999 में, तो काफी पहले मिल गया था। उसके अलावा जो हमारे रायमोना National Park और dehing patkai जो National Park है उनको स्टेटस कब मिला ये आप बताइए, क्योंकि हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। ठीक है, तो ये हो गई इसकी लोकेशन की कहाँ पर जो है सिचुएटेड है। And it is also a biosphere reserve, ये हमें ध्यान रखना है। हम ये चीज़ dehing patkai में हमने पढ़ी थी ना कि वो एक एलिफेंट रिजर्व भी है, तो ये सारी चीज़ें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, याद रखना, पूछ ली जाती हैं। अब रिवर्स की बात करते हैं तो सबसे पहले एक बार मैप पे भी समझेंगे, एक बार देख लेते हैं कि है कहाँ पर सिचुएटेड ये। तो it is situated in flood plain of Brahmaputra river. ठीक है, असम की जब हमने बात की है तो हमने देखा है ऑलमोस्ट जो हर पार्क है हमारा या तो ब्रह्मपुत्र के आसपास सिचुएटेड है या ब्रह्मपुत्र रिवर की कोई भी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी उस पार्क से हमारे पास करती है। And it is bounded by Brahmaputra river and Lohit river. Lohit जो है हमारे ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है नदर्न साइड पे। ठीक है, और सदर्न साइड की जब हम बात करते हैं तो हमारी जो डिब्रू रिवर है उससे ही ये पार्क जो है बाउंडेड है। तो एक बार इसको आप थोड़ा सा मैप पे देखते हैं कि किस तरीके से। तो ये जो ग्रीन में जो हमारे पूरा एरिया दिख रहा है ना, ये जो पूरा ग्रीन वाला एरिया, ये वाला, ये हमारा जो है National Park है Dibru Saikhowa National Park. अब इसके अराउंड जो हमें सारी चीजें दिख रही हैं, देखो ये जो पूरी चीज हमें यहाँ पर दिख रही है ना ब्लू में, दिस इज द रिवर्स। ठीक है, ब्रह्मपुत्र रिवर है ये हमारी जो उसके यहाँ पर सिचुएटेड है।
और नदर्न साइड पे जो है हमारी लोहित रिवर भी इसको बाउंड करती है, ठीक है। और सदर्न साउथ साइड पे जो है हमारी इसकी जो नीचे सदर्न साइड है वहां पर जो है हमारी डिब्रू रिवर इसको बाउंड करती है। तो ये हो गया इसका रिवर्स जो इनको बाउंड करती हैं। अब एक और चीज इस पार्क के बारे में कि <clears throat> this park is home to Maguri Motapung Beel. ये एक वेटलैंड एरिया है, हम इंपॉर्टेंट जो भी वेटलैंड्स होंगे वो भी कवर करेंगे। तो Dibru Saikhowa में जो है एक मोटापंग बील, मगुरी मोटापंग बील भी सिचुएटेड है, जो कि एक लार्ज वेटलैंड एरिया है। जो इस पार्क की जो बाउंड्रीज है ना, अभी यहाँ पर हमने देखा था नहीं, जो हमारे पार्क की जो बाउंड्रीज हैं ये इसके जस्ट आउटसाइड इस एरिया में जो है ये सिचुएटेड है, ठीक है। तो ये बात हो गई हमारे रिवर और बील किस तरीके से हमारे इस पार्क में है। अब यहाँ के फौना की बात करते हैं। फौना यहाँ का बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, बहुत सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर भी जो है हमारे एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं। अगर हम यहाँ के वेजिटेशन की बात करें तो एवरग्रीन फॉरेस्ट यहाँ पर मिलते हैं। और फौना की अगर बात करें तो इनिशियली जो पार्क था ये हमारा क्रिएट किया गया था, ये जो हमारी बर्ड है ना, ये जो आपको दिख रही है स्क्रीन पे, इसको प्रिजर्व करने के लिए, इसका जो हैबिटेट था उसको बचाने के लिए। And the bird is rare white winged wood duck, ठीक है, this is white winged wood duck. और इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो हमारा एंडेंजर्ड है। तो इनिशियली जो है इस बर्ड को प्रिजर्व करने के लिए, इसके हैबिटेट को बचाने के लिए, क्योंकि एक्सटिंक्ट होती जा रही थी, एकदम ही ख़त्म से ना हो जाए, तो इसलिए इस पार्क को जो है ये इनिशियली जो है ये क्रिएट किया गया था। उससे पहले ये पार्क भी एक रिजर्व फॉरेस्ट था, ठीक है। ब्रिटिशर्स के टाइम पर इसको एक रिजर्व फॉरेस्ट जो है डिक्लेयर कर दिया गया था। अब इस पार्क की सबसे इंटरेस्टिंग बात, सबसे interesting fauna are feral horses या फिर फेरल पोनीज के नाम से भी हम, पोनीज के नाम से भी हम इन्हें जानते हैं, और वो कुछ इस तरीके से दिखते हैं, ठीक है। और ये हैं क्या हमारे, ये हैं हमारे वाइल्ड हॉर्सेस। अब इनके पीछे की स्टोरी है कि वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे बहुत सारे स्टेबल्स बनाए थे लॉजिस्टिक्स को मेंटेन करने के लिए, और वॉर में जो है वो <clears throat> इनका जो हॉर्सेस होते थे हमारे, इनका भी यूज करती थी। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, जब वॉर खत्म हो जाती थी तो these horses were released into the wild, ठीक है। तो अब जो वहां पर ये हॉर्सेस जो है एग्जिस्ट करते हैं, माना जाता है कि ये डिसेंडेंट्स हैं, डिसेंडेंट हमारे पूर्वज होते हैं, उन्हीं के जो हैं हमारे हॉर्सेस डिसेंडेंट है जो इस वक्त इस पार्क में जो है एग्जिस्ट करते हैं। These are the descendants of horses who bolted out of stable set up by the British Army in and around Tinsukia district during World War Two. तो वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर जो ब्रिटिशर्स ने हॉर्सेस रखे, फिर उनको जब वाइल्ड में रिलीज कर दिया था उसी के डिसेंडेंट्स जो हैं आज इस पार्क में एग्जिस्ट करते हैं। अपार्ट फ्रॉम, मतलब ये दो चीज़ें हो गई, एंड अपार्ट फ्रॉम देम कुछ और पॉपुलेशन है फौना की जो यहाँ पर एग्जिस्ट करती है, which is rare and endangered, वो भी देख लेते हैं। बंगाल टाइगर, अब तो ये हमें बिल्कुल ही क्लियर हो गया है कि ये इंडेंजर्ड स्पीशीज़ है, हमने हर लेक्चर में इसको ऑलमोस्ट कवर किया है। उसके बाद आते हैं हमारे एशियन एलिफेंट, वो भी इंडेंजर्ड है। हमारे यहाँ पर एशियन एलिफेंट मिलते हैं, तो हमें डिफरेंस पता होना चाहिए कि एक अफ्रीकन एलिफेंट भी होते हैं, तो हमारे वो जो अफ्रीकन एलिफेंट होते हैं वो होते हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड, ठीक है। तो ये चीज़ें डिफरेंस पता होना चाहिए। जैसे हमारे पास जो भी टाइगर्स भी आए हैं कूनो National Park में, वो कौन से हमारे अफ्रीकन चीताज हैं, वो एशियन चीताज नहीं है, ठीक है। एशियन चीताज इस वक्त सिर्फ ईरान में एग्जिस्ट करते हैं। चलो ये बात होगी हमारे एशियन, एशियन एलिफेंट की जो कि इंडेंजर्ड है। अब आते हैं हमारे दो तरीके के लेपर्ड्स यहाँ पे हमें मिलते हैं। इससे पहले हमने जो, अ, dehing patkai national park पढ़ा था उसमें भी पढ़ा था कि only wild life sanctuary, only park जहाँ पर हमें जो है सेवन वाइल्ड कैट स्पीशीज मिलती हैं, उनमें से ये दोनों भी थे और ये दोनों ही जो है हमारे वल्नरेबल हैं। उसके बाद आती है हम हमारी Asiatic water buffalo which is also endangered. Gangetic dolphin भी यहाँ पाई जाती है। Uh, इन अराउंड 2020 में एक dead Gangetic dolphin was also found. And last is हमारा hoolock gibbon which is also endangered. तो दोनों जो हमारे लेपर्ड यहाँ पर मिलते हैं उनके अलावा जितने भी फौना हमारे यहाँ पर मिलता है इट इज ऑलमोस्ट एंडेंजर्ड। तो ये बात हो गई यहाँ के फौना की। बस इस पार्क के बारे में इतनी ही इंफॉर्मेशन है जो इम्पोर्टेंट है हमारे एग्जामिनेशन के लिए। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। हो गई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.